आपको बता दें जीवन में कभी भी समय बदल जाता है धनका आग्मन अचानक से होने लगता है इसमें राशी और कुणली के दोश भी अपना असर जरूर दिखाते हैं आज़ आपको ऐसी तीन राशी के बारे में बताने वाले हैं जिनको 24, 25 और 26 नमंबर को खुश्यों के बादल मटराने वाले हैं इनके जीवन में बहुत कुछ बदलने वाला है साथ ही कई बड़ी चीज़ें इनको हासिल होने वाली है इनको कई बड़ी समाचार सुनने को मिलेंगी जिन्दगी में इनके लाव होने वाला है आप किसी भी धर्मिक आयोजन का हिस्सा बन सकते हैं किसी भी लंबी दूरी की यात्रा पर आप जा सकते हैं धर्म का आगमन होगा और समाज में आपका मान संपांदी बढ़ेगा संपत्ति के मामले में बहुत ज़्यादा आपको लाव होगा तो ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा शुब है बिना सोचे समझे आपको ये भी नया काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको विशेश लाव हो वहीं कोई भी नया वाहन भी आप खरीद सकते हैं किसी भी भाएक या वोटर साइट या यो कहें कि आपको गाड़ी में दिल्चस्पी है तो ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा शुब है इस समय आपको वहां खरीदेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुब रहेगा किसी भी बात की कोई परेशानी नहीं रहेगी जीवन में बहुत ज़्यादा खुशियां मिलने के योग बन रही हैं साथ ही आपका जीवन बहुत तेजी से अप्चमकता हुआ नजर आएगा आप बहुत तो भागशाली हैं जिसके चलते आपके जीवन में खुशियों का बनना बने वाला है साथ ही आपके सभी संकट भी दूर होने वाले हैं इस समय के दौरां किसी यात्रा पर आप जा सकते हैं जो आपके लिए काफी जादा लावदा एकसित होगी कोई भी यात्रा आपके लिए सुख़द रहेगी आप काफी जादा घृषी के साथ इसी भी यात्रा का आनंद लेंगी ज़िए आप कहीं निवेश करते हैं तो इसमें आपको भारी धन्गलाब प्राप्ट होने की भी उपर रहे हैं साथ ही निवेश के लिए ये समय भी काफी जादा उचित रहेगा इस समय आप कोई भी नहीं भी निवेश कर सकते हैं इसमें आपको विशेश लाब होगा भारे धन की प्राक्ति होगी तो आईए आपको बताते ही आखिर कौन सी हमूद तीम राशिया वो राशी हैं मेश, मकर और अन्या राशी नेक्स्ट नाइन वक्ति जागर से आताश के बाउट